और जैपूर से इस वक्त की बड़ी खबर एक न्यूस चैनल पर लॉरेंस विश्णोई के इंटर्व्यू का प्रकरण और पंजाब पुलिस ने प्रकरण में केस दर्ज किया था पंजाब पुलिस की जाँच में जैपूर में इंटर्व्यू देने की बाद सामने आई जूम एप पर लॉरेंस विश्णोई ने इंटर्व्यू दिया था और अब जैपूर की लालकूठी पुलिस ने केस दर्ज किया है और जैसे ये पूरी इंटर्व्यू देने की बाद सामने आई तो पंजाब पुलिस ने भी प्रकरण में केस दर्ज किया था और पंजाब पुलिस की जाँच में जैपूर में इंटर्व्यू देने की बाद सामने आई जूम एप पर लॉरेंस विश्णोई ने इंटर्व्यू दिया था और अब जैपूर की लालकूठी पुलिस ने केस दर्ज किया है जूम एप पर लॉरेंस विश्णोई ने इंटर्व्यू दिया था और इस पर जैपूर की लालकोछी पुलिस ने केस दर्ज किया है अधिक जानकारी के लिए सही होगी राकेश दाधिच फोन लाइन पर फिलहाल जुड़ गए है राकेश क्या कुछ पूरी जानकारी न्यूज चैनल पर लॉरेंस विश्णोई के इंटर्व्यू का पूरा प्रक्रण और फिलहाल अब जैपूर में लालकोछी पुलिस के ओर से भी मामला दर्ज किया गया है बिल्कुल लीजी चैनल पर जो गैंगेश्टर लॉरेंस विश्णोई के इंटर्व्यू के बाद पंजाब पुलिस में एक SIT के गठन किया था कि इंटर्व्यू कहां से लिया गया क्योंकि SIT की जाच पे प्यारंदिक तोर पे ये सामने आये कि ये जो इंटर्व्यू था वो राजिस्तान से लिया गया है लेकिन अब पूरे मामले को लेकर फाय गच की गई है पंजाब पुलिस के जो पत्र के बाद लालकोटी ठाने में अब लोरेंस विश्णूई से जल्दी जो लालकोटी ठाना पुलिस से पूस्ताज करेगी इसको जल्दी प्रोडेक्शन वारंच पर लेकर आएगी क्योंकि यह प्रकरन जी क्लब की फायरिंग से जुड़ा हुआ है जब जी क्लब पर फायरिंग की गई थी उस प्रकरन पर गैंगेश्टर लोरेंस विश्णूई का नाम आय था जब पूस्ताज के लिए लोरेंस को जवार सर्किल ठाने में लाय गया था और लंबी पूस्त को लेकर उसी वाकते एक मेंजी चैनल पर लोरेंस विश्णूई का इंट्रीव प्रसारी को आता उस इंट्रीव के बाद पंजाब पुलिस दिल्ली पुलिस और राजिस्तान पुलिस ने पूरी जाज की थी अहला कि पूर्वे जैपुर पुलिस कमिश्णर ने उस इंट्र जाज करेगी और जल्बी जैपुर पुलिस कमिश्णर विजू जाज जोसोफ की नेतव पे ऐसाइटिया जपरी किया जाएगा जाएगा जी राकेश देखी जब ये पूरा मामला सामने आया था तो उस दौरान भी कहीं ना कहीं दो राज्जों के पुलिस की जो नींद है वो ओड गई थी लेकिन उसकी बाद में पुलिस कमिश्णर आनंदर श्रिवास्तव की ओर से उस वक्त कहा गया था कि जैपुर पुलिस की कस्टिडी या केंद्रिय कारगार में इंटर्व्यू नहीं हुआ क्योंकि कई सारी अफवाहें पहल रही थी इस मामले को लेकर बिल्कुल साफ थोर पर खारीच कर दिया गया था कि जैपुर से लो नेश ने इंटर्वाह नहीं दिया इसको लेकर पंजाब पुलिस में जाज की अब जाजपूरी होने के बाद पंजाब पुलिस में दावा कि इंटर्वीू राजिस्तान से प्रसारित हुआ था इसको लेकर अब राजस्तान पुलीस फिर नई सिरी से जाज करेगी पंजाब पुलीस के जो डावे किये गए है उस पर अब जैपुर पुलीस क्या जाज करती है अब आनेवाले वक्त में पता चलेगा चुश्रम के पुछे मामले को लेकर तुफला लगातार मामले में जांच परताल चुछा लिए और अब जैपूर के जम्वारामगट से बड़ी खबर जहां अलग-अलग मामलों में 26 लोगों को गरफतार किया गया है चंदवाजी थाना पुलिस की एक आरवाई और शराब पीकर शान्ती भंग के आरोप में गरफतार हुई है बड़ी खबर जैपूर के जम्वारामगट से चंदवाजी थाना पुलिस की कारवाई शराब पीकर शान्ती भंग के आरोप में गरफतारी हुई अरल लखतारी हुईया है